नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने जो है एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया ही था कि बिहार में ओलावृष्टि या फिर बारिश के चलते जो भी फसल नुकसान हुआ है उसका जो है आकलन करके आपको जो है फसल क्षति का जो अनुदान है आपको दिया जाएगा। तो इसमें मैंने आपको क्लियर करके नहीं बताया था कि इसमें जो है कितने ज़िले शामिल है, साथ ही साथ कितना हेक्टेयर जो है फसल यहाँ पे नुकसान हुआ है और कितने दिनों में पैसा दिया जाएगा, इसके रिगार्डिंग मैंने जानकारी नहीं दिया था क्योंकि वो जानकारी उस समय आया नहीं था। लेकिन अभी जो है मंत्री जी के द्वारा इसका जो है पूरा खुलासा कर दिया गया है कि आपको जो है फसल क्षति का जो पैसा है वो किस तरह से मिलेगा और यहाँ पे बोला गया है कि सात दिन के अंदर ही आपको दिया जाएगा, सीधे खाते में आपका जो है पैसा आएगा। तो किस तरह से आएगा उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे, कौन-कौन से जिला जो है इसमें शामिल है और हो सकती है उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मेरे पास जो है एक हिंदुस्तान का पेपर कटिंग है, इसमें आप देखेंगे तो इसमें बोला गया है कि जो भी फसल जो है नुकसान हुआ है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सत्रह मार्च को जो है बहुत ज़्यादा ओलावृष्टि भी हुई है बिहार में और बारिश भी यहाँ पे हुआ है, ठीक है। और अभी भी आप सभी जानते हैं कि कहीं-कहीं जो है बारिश हो ही रहा है। तो जो भी फसल नुकसान हुआ है उसका जो है आकलन किया जा रहा है और आकलन का जो जिम्मा है जिला का जो डीएम होते हैं उनको यहाँ पे दिया जाएगा। उनके द्वारा जो भी कृषि के विभाग के लोग होते हैं उनके द्वारा जो है आकलन कराया जाए, देखा जाए कि कहाँ पे कितना फसल नुकसान हुआ है। अब इसका जो है मंत्री जी के द्वारा कहा गया है कि इसका जो है एक सर्वे रिपोर्ट भी तैयार हो रहा है कि कहाँ पे कौन से किसान का जो है कितने यहाँ पे फसल नुकसान हुआ है। अब यहाँ पे इन्होंने कहा हुआ है कि अभी फ़िलहाल यहाँ पे मतलब प्रॉपर जो है जानकारी इन्होंने नहीं दिया हुआ है, लेकिन इसमें कहा गया है कि बारह ऐसे ज़िले हैं जिसमें जो यहाँ पे देख सकते हैं, या आप देखेंगे यहाँ पे दैनिक भास्कर का पेपर कटिंग है जिसमें बोला गया है कि बारह ज़िले जो है जो कि बहुत ज़्यादा प्रभावित है, यहाँ पे इसके रिगार्डिंग बोला गया है। और ये भी कहा गया है कि उनतीस हज़ार हेक्टेयर के लगभग जो यहाँ पे फसल का जो है नुकसान यहाँ पे पहुँचा हुआ है। तो इन्होंने कहा हुआ है कि कुछ ज़िले ऐसे हैं जिसका जो है जो आकलन है उसको कर लिया गया है, उसका रिपोर्ट जो है तैयार है, तो उनको जो है सात दिनों के अंदर जो है पैसे उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से भेज दिए जाएंगे। देखिए, मैं आपको याद दिलाना चाहेंगे कि आप सभी जानते हैं कि जब भी फसल नुकसान होता है ना तो उसका जो है आकलन करवाए कराकर उसमें जो है आपको फसल क्षति अनुदान के तहत जो है फॉर्म फिल करवाया जाता है। और फॉर्म फिल करने के बाद जो भी आप अकाउंट नंबर वगैरह वगैरह जानकारी देते हैं ज़मीन के रिलेटेड कि हमारा इतना नुकसान हुआ है, उतना ही आपको पैसा यहाँ पे दिया जाता है। लेकिन इस बार यहाँ पे सरकार ये कह रही है कि जो भी फिजिकल वेरिफिकेशन होता है उसको यहाँ पे करके जो है वहीं से रिपोर्ट तैयार करके सात दिनों के अंदर जो है यहाँ पे पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। अब इसको लेकर ज़्यादा जानकारी नहीं है कि किस तरह से क्या होगा, लेकिन फ़िलहाल जो अपडेट आया हुआ है उसको मैंने आपको क्लियर करके बताया कि अगर आपका भी ज़िले मान लीजिए इसमें शामिल है, आप बारह ज़िले का लिस्ट यहाँ पे देखेंगे तो कुछ ज़िले का नाम यहाँ पे दिया गया है जो कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे। तो यहाँ पे इस ज़िले के अंतर्गत आते हैं, अगर आपका भी फसल नुकसान हुआ है तो आपका वेरिफिकेशन तो हो ही रहा होगा, आकलन हो ही रहा होगा। तो आकलन के आधार पे हो सकता है कि आपसे जो है डेटा लेकर जाएगा, आपके आसपास के जो भी ब्लॉक के कृषि के विभाग के लोग होते हैं तो उनके द्वारा जो भी डेटा लेकर गया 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 है, जैसे कि मान लीजिए आपका आधार नंबर, अकाउंट नंबर वगैरह वगैरह, उसी के माध्यम से जो है पैसे आपका जो है सात दिनों के अंदर आपके खाते में भेज जाएंगे, ये बात यहाँ पे कहा गया है। तो एक छोटा सा अपडेट था जिसके रिगार्डिंग मैं आपको बताना चाह रहा था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फसल नुकसान होने पर काफ़ी जो है किसानों को भारी नुकसान होता है। हालांकि ये मुआवजा से ज़्यादा कुछ होगा नहीं, लेकिन जो भी आर्थिक सपोर्ट होगा वो सरकार करने की कोशिश कर रही है। तो ये अपडेट है, दो पेपर का मैंने आपको जानकारी दिखाया है कि मंत्री साहब ने कहा हुआ है कि जिनका भी आ, सर्वे हो गया है, उनका डेटा मिल गया है, उनको जो है सात दिनों के अंदर जो है उनका पैसा यहाँ पे भेज दिया जाएगा। और बाकी जितने भी ज़िले हैं उन ज़िलों में यहाँ पे जो है सर्वेक्षण का काम चल रहा है, देख रेख का काम चल रहा है, डेटा कलेक्शन का काम चल रहा है। जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो पैसे जो है उनको भी सेंड कर दिए जाएंगे, हालांकि इस सात दिनों के अंदर सेंड किए जाएंगे। तो ये छोटा मोटा अपडेट्स है जो मैं आपको बताना चाह रहा था। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।